हेलो एवरीवन, ये क्वेश्चन ट्रिगोनोमेट्री का है जो अभी आपके सामने है और इसको मैं सॉल्व करने जा रहा हूँ। तो ये बड़ा कॉमन क्वेश्चन है और पीछे कई बार ये एसएससी के एग्ज़ाम में, बैंक के एग्ज़ाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, जिसमें किसी भी साइन कॉस टैन किसी पर भी कुछ पावर रेज करके उसको कुछ डिग्री दे करके और उसको हमें एक सीरीज़ बन जाता है और उस सीरीज़ का हमें सम निकालना रहता है। तो एक्चुअली हमें अकेले अकेले टर्म को सम करके सीरीज़ नहीं निकालना होता। वैसा अगर निकालने लगे तब तो ये पॉसिबल ही नहीं है कि दिए गए टाइम में वैल्यू निकाला जा सकता है। उन टर्म्स का आपस में कोई कनेक्शन होता है, उस कनेक्शन को फाइंड आउट करना रहता है और फिर उस ट्रिगोनोमेट्री के प्रॉब्लम को सॉल्व करना रहता है। याद रखिए, जब ट्रिगोनोमेट्री में कभी भी ऐसा आए कि एक सीरीज़ का एडिशन है तो इसमें हमेशा कुछ पेयर अप करके कोई कंडीशन लगता है, कुछ फॉर्मूला लगता है और हमेशा पेयर अप होता है टर्म। तो यहाँ पर हम वही देखेंगे। अभी हमारे सामने जो सवाल है वो है sine square 1 degree, sine square 5 degree, sine square 9 degree, इस तरह से बढ़ते हुए साइन स्क्वायर 89 डिग्री तक गया है। तो इसका सम निकालना है। तो देखिए आप, sine 90 minus theta is equal to cos theta. तो साइन 1 की वैल्यू वो कॉस 89 की वैल्यू होगी, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, इस जगह पर देखिए साइन, तो sine square 1 cos square 89 ये इस जगह पर। तो ये तो पता लग गया कि साइन स्क्वायर 1 और कॉस स्क्वायर 89 की वैल्यू सेम होगी। अभी सीरीज़ जो बन रहा है वो सीरीज़ कैसा बन रहा है देखिए, 1 + 5 + 9 प्लस ये इस जगह पर देखिए 89 तक जा रहा है, जिसमें पहला टर्म है 1 और nth term जो हमें नहीं मालूम कि 89 कितने नंबर पर आएगा, वहाँ तक जाते जाते तो हमें nth term हमने मान लिया 89 और डिफरेंस 4 का है। तो ये एरिथमेटिक प्रोग्रेशन के फॉर्मूले से हमने जब निकाला तो हमें पता लगा कि 23 है। ये जो सीरीज़ सबसे ऊपर जो दिख रही थी साइन स्क्वायर 1 साइन स्क्वायर 5, इसमें कुल मिला के 23 अलग अलग वैल्यू है जिसको हमें ऐड करना है। तो अभी देखिए <clears throat> जो साइन स्क्वायर 1 होगा वो साइन स्क्वायर 1 है जो सबसे बिगनिंग में इस जगह पर आप देख रहे हैं, वो कॉस स्क्वायर 89 हो जाएगा इस फॉर्मूले के हिसाब से। अब ये लास्ट, ये फर्स्ट टर्म और ये लास्ट वाला टर्म, ये दोनों ऐड होकर के 1 बनेगा। मतलब कि हर दो टर्म ऐड हो रहा है और वैल्यू आ रही है 1। तो कुल मिला के जो हमारे पास टर्म है ये 23 है, 23 टर्म है। तो ये 23 टर्म मिल करके कितना वैल्यू देगा, 23/2, और यही आंसर है। तो एक बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था, पर इसको अगर सीधे सीधे करना चाहें तो ये आसान नहीं है। इस तरीके से करें, कोई भी साइन कॉस टेन सबका सॉल्व हो जाएगा इस तरीके से। और बाकी अगर आपका कोई और क्वेश्चन है तो आप कमेंट कीजिए, हम लोग रिप्लाई करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमें आगे भी और वीडियोस डालते रहें। Thank you.